Class, welcome to you all in EVS e learning class. Class हमारा न्यू चैप्टर स्टार्ट हुआ है, चैप्टर ट्वेल्व, जो कि है मैपिंग के बारे में, यानी नक्शा के बारे में, कि जब आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हो, किसी नए शहर में जाते हो, तो आपको उस जगह को जानने के लिए वहाँ के लोकेशन के बारे में पता होना चाहिए। ये सब के बारे में हमने पढ़ा था, आज हम आगे पढ़ेंगे। So let start. Direction with reference to maps. नक्शा के ज़रिए से सिमत के बारे में, यानी डायरेक्शन के बारे में, कि वो किस तरह से नक्शा पर जो हम करते हैं वो डायरेक्शन के हवाले से। Hang a map of a region on a wall, stand in front of it and take a look. The upper portion of the map shows the north, this is where your head is. एक नक्शे को एक दीवार पर आप हैंग करो, पहले उसे टांगो, उसके बाद उसके सामने खड़े हो जाओ और उसको देखो। जो अपर पोर्शन है, जो आपका अपर पोर्शन है, यानी जहाँ पर आपका सर होता है, वो सामने वाला, वो शो, वो जो मैप के में दिखा रहा है वो होता है north direction. The bottom of the map which corresponds to your legs shows the south. और मैप का बॉटम, नीचे वाला हिस्सा, जो जहाँ पर आपका पैर हो रहा है, नीचे हो रहा है, वो शो करता है साउथ के डायरेक्शन को। The places on the map where your right and left hands go indicate the east and the west directions respectively. और वो जब मैप की वो जगह जहाँ आपका राइट और लेफ़्ट हो रहा है, जो आपका राइट हैंड और लेफ़्ट हैंड हो रहा है, वो इंडिकेट करता है ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन को। An outline map with the four directions indicate on it east, west, north and south are called the main direction or cardinal points. जो मैप में जो फोर डायरेक्शन दिखाया जाता है, जो फोर डायरेक्शन इंडिकेट करता है ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ को, वो मेन डायरेक्शन कहलाता है या फिर कार्डिनल पॉइंट्स कहलाता है।